ये सी सेक्शन डिलीवरी होने का एक मेन जो कारण होता है वो होता है कि बच्चे का सर नीचे की तरफ नहीं आ पाता। नॉर्मल डिलीवरी के लिए बच्चे का सर नीचे की तरफ आना चाहिए, जिससे कि आराम से नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है। पर बच्चे का सर जब ऊपर की तरफ रहता है, यानी ब्रीच पोजीशन में जब बेबी होता है, तो सी सेक्शन डिलीवरी करनी पड़ती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बच्चे का सर नीचे ना आने के पीछे क्या कारण होते हैं, और साथ ही साथ अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो, बच्चे का सर नीचे की तरफ आए, तो आपको क्या चीज़ें हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। देखिए, ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है आप लोगों के लिए, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और आगे भी जो Pregnant लेडीज़ हैं उनके साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर वीडियो हेल्पफुल लगे तो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहली चीज़ क्या हो सकती है, डिलीवरी के टाइम तक आपके बच्चे का अगर सर नीचे की तरफ नहीं आया है तो उसका एक बड़ा कारण हो सकता है कि शायद आपके जुड़वा बच्चे हैं। तो जुड़वा बच्चों में क्या होता है कि बच्चों को पूरी तरह से घूमने का पूरा स्पेस नहीं मिल पाता है, तो इसकी वजह से एक बच्चे का सर अगर नीचे की तरफ आ भी जाता है तो दूसरे का नहीं आ पाता है, और ऐसे केसेस में सी सेक्शन डिलीवरी करनी पड़ती है। नंबर टू, देखिए क्या होता है कि अगर आप Pregnant हैं और आपका जो यूट्रस का साइज़ है वो छोटा है, तो इस वजह से क्या होता है बच्चे को सही से स्पेस नहीं मिल पा रहा है घूमने के लिए, तो आपके डिलीवरी का टाइम पास में आ जाएगा, उस टाइम तक भी बच्चे का सर नीचे नहीं आ पाता है। नंबर थ्री, देखिए क्या होता है कि बच्चा गर्भ में माँ से जो है गर्भनाल से जुड़ा होता है, तो जब गर्भनाल का साइज़ जो है नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा होता है, बड़ी होती है गर्भनाल, तो ऐसे केस में क्या होता है कि वो बच्चे के गले में या फिर शरीर में कहीं लिपट जाती है, इस वजह से बच्चा ज़्यादा घूम नहीं पाता और डिलीवरी के टाइम तक उसका सर नीचे की तरफ नहीं आ पाता है। नेक्स्ट देखिए, गर्भ में बच्चे के घूमने के लिए एमनियोटिक फ्लूइड भी एक अच्छे अमाउंट में होना ज़रूरी है। अगर एमनियोटिक फ्लूइड गर्भ में कम है या ज़्यादा है तो इससे भी बच्चा सही टाइम पर सर नीचे नहीं कर पाता है। देखिए, एमनियोटिक फ्लूइड अगर कम होगा तो बच्चा अच्छे से घूम नहीं पाएगा, और अगर एमनियोटिक फ्लूइड ज़्यादा हो जाएगा तो इससे भी क्या होगा, ज़्यादा होने की वजह से बच्चा एक जगह पर स्टेबल नहीं हो पाता है और वो बार बार जो है घूमता रहता है, तो इस वजह से भी कई बार बच्चे का सर डिलीवरी टाइम तक नीचे नहीं आ पाता है। अगर लो लाइंग प्लेसेंटा है या फिर प्लेसेंटा प्रीविया है तो प्लेसेंटा प्रीविया में क्या होता है कि गर्भनाल जो यूट्रस यानी गर्भाशय के मुंह को ढक लेती है और इससे बच्चे के सर को नीचे आने का मौका नहीं मिल पाता है। इसके अलावा क्या कारण हो सकते हैं, देखिए यूट्रस में अगर आपके सिस्ट है उसकी वजह से, या फिर अगर आपकी जो पहले डिलीवरी हुई है वो प्री मैच्योर हुई थी, टाइम से पहले हो गई थी, या फिर आप अगर तीसरी चौथी बार Pregnant हो रहे हैं तो इस टाइम पर भी ऐसा हो सकता है कि आपके बच्चे का सर जो है डिलीवरी टाइम तक नीचे की तरफ ना आए। अब जो मैं आपको चीज़ें बताने वाली हूँ इससे आपको अपने बेबी की पोजीशन को चेंज करने में मदद मिल सकती है। तो चलिए जान लेते हैं कि वो बातें क्या हैं। पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि pregnancy टाइम में आपको टहलना चाहिए, वॉक करना pregnancy टाइम में काफ़ी अच्छा रहता है। इससे क्या होता है, इससे आपकी पेल्विक एरिया की जो मसल्स हैं उनमें मूवमेंट होती है और इससे बच्चे को खिसकने में यानी कि अपने सर को नीचे लाने में मदद मिलती है।
जब आपकी डिलीवरी पास में आने वाली है तो उस टाइम पर उठने बैठने का भी पूरा ध्यान रखें। बैठते वक्त एकदम सीधे होकर मत बैठिए, मतलब पीठ को एकदम सीधा नहीं करना है, आपको पीछे पिल्लो रखना है, नहीं तकिया रखना है, उसका सपोर्ट लेकर आपको बैठना है। इससे क्या होगा, इससे बच्चे को जो अंदर गर्भ में जो है घूमने के लिए एरिया मिलता है, जगह मिलती है उसको, वो आसानी से मूव कर पाएगा और अपनी सही पोजीशन लेने में उसको मदद मिलेगी। नेक्स्ट देखिए, आपकी बॉडी में एमनियोटिक फ्लूइड की कमी ना हो, इसके लिए आपको क्या करना है, अच्छे से पानी पीते रहना है और अपनी डाइट में लिक्विड्स को भी शामिल करना है। नेक्स्ट जो चीज़ मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि pregnancy टाइम में आपको हेल्दी और बैलेंस डाइट लेनी चाहिए, वो आपके लिए भी अच्छा है और आपके होने वाले बच्चे के लिए भी। देखिए, बच्चे को अगर अच्छी डाइट मिलेगी आपसे तो बच्चे का शारीरिक और मानसिक विकास अच्छा होगा, बच्चा अच्छे से गर्भ में घूम भी पाएगा और अपनी सही पोजीशन लेने में भी उसको मदद मिलेगी। लास्ट में देखिए, अगर आपका बेबी अभी भी ब्रीच पोजीशन में है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके कुछ एक्सरसाइज कर सकते हैं, पर बिना डॉक्टर के सलाह के आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ किसी के बोलने पर आपको नहीं करना है। डॉक्टर आपको कुछ ऐसे एक्सरसाइज बता सकते हैं जिनसे बच्चे को सही पोजीशन में लाने में मदद मिलती है। फ्रेंड्स, अगर आपकी pregnancy जो है नॉर्मल नहीं है, मेरे कहने का मतलब है कि उसमें किसी तरह की कॉम्प्लिकेशंस हैं, आपको बेड रेस्ट के लिए बोला गया है, तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि बच्चा अगर ब्रीच पोजीशन में है तो उसको सही पोजीशन में लाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इसीलिए अपने डॉक्टर से आप इस बारे में ज़रूर कंसल्ट करें। तो यही था आज का वीडियो। आई होप आप इन चीज़ों को फॉलो करेंगे। इन चीज़ों को फॉलो करने से आपको अपने बेबी की सही पोजीशन लाने में, उनका सर जो है नीचे लाने में जो है आपको काफ़ी मदद मिलेगी। तो वो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और आगे भी हमारे चैनल को ज़रूर देखते रहिएगा। Thank you.